hello doston namaskar, swagat hai aap sabhi ka ek aur naye video mein. दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप व्हाट्सएप स्टेटस को अगर म्यूट करते हो या फिर unmute करते हो तो उससे क्या होता है। आप में से बहुत से लोग जो है इस फीचर का इस्तेमाल करते हैं, यानी स्टेटस को म्यूट या unmute करते हैं, लेकिन उनमें से काफ़ी सारे लोगों को ये पता ही नहीं होता है कि म्यूट या unmute करने से क्या होता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताऊंगा कि अगर आप किसी के व्हाट्सएप स्टेटस को म्यूट या फिर unmute करते हो तो उससे क्या होता है। अगर आपको भी ये जानना है कि व्हाट्सएप स्टेटस को म्यूट या फिर unmute करने से क्या होता है तो इस वीडियो को आप पूरा देखते रहिए।
लेकिन अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए, यहाँ पर क्लिक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को जो है सब्सक्राइब भी कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद यहाँ पर एक घंटी आएगा, इसको दबा के ऑल पे ज़रूर से प्रेस करिए ताकि आगे आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ।
दोस्तों यहाँ पर मैं किसी के भी अगर व्हाट्सएप को यहाँ पर म्यूट करता हूँ तो इससे ये फ़ायदा होता है कि अगर वो बार-बार व्हाट्सएप स्टेटस जो है अपडेट करता है तो यहाँ पर मुझे नहीं मिलेगा, यानी आप ज़्यादा यहाँ पर परेशान नहीं होगे। तो व्हाट्सएप स्टेटस को म्यूट करने का एक यही फ़ायदा होता है कि जब भी वो अपने व्हाट्सएप स्टेटस को अगर कोई बंदा बार-बार यानी दिन में 30 से 40 बार अपडेट करता है या फिर 10 से 20 बार अपने व्हाट्सएप स्टेटस को अपडेट करता है, तो इससे में आप अगर ज़्यादा परेशान हो गए हैं तो ये फीचर का इस्तेमाल करके आप जो है उसके स्टेटस को यहाँ पर म्यूट कर सकते हो। अब वो जब भी अपडेट करेगा आपको कोई भी यहाँ पर जो है परेशानी नहीं होने वाली है। तो व्हाट्सएप स्टेटस को म्यूट करने से यही होता है कि अगर कोई आपको ज़्यादा परेशान कर रहा है अगर व्हाट्सएप स्टेटस बार-बार अपडेट करके, तो आप इसे जो है इस तरीके से म्यूट करके उससे छुटकारा पा सकते हो। और आप चाहो तो समय बीतने के बाद उसे unmute भी कर सकते हो। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना मेरे भाई, और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर देना।